आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर हमें प्रश्न पूछा गया कि प्लेटिनियम सतह पर NH3 का अपघटन क्या हो रहा है, शून्य कोटि की अभिक्रिया है, यह हमें बोला गया। साथ में दोस्तों यहाँ पर बोला गया कि N2 और H2 के उत्पादित दर क्या होगी, ये हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। साथ में दोस्तों यहाँ पर हमें वेग स्थिरांक स्मॉल के का मान हमें यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, तो दोस्तों प्रश्न के अनुसार हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों हमें जो है ये दोनों जो हमारे उत्पाद हैं इनकी हमें यहाँ पर क्या करनी है, इनके हमें यहाँ पर दर ज्ञात करनी है। ठीक है, कि इनकी यहाँ पर दर क्या होगी। तो दोस्तों प्रश्न में हमें यहाँ पर जो वेग स्थिरांक है, वेग स्थिरांक जिसे दोस्तों हम स्मॉल के से डिनोट करेंगे, इसकी वैल्यू हमें यहाँ पर दी गई है। कितनी है वैल्यू, वो हमारे पास है 2.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की power minus four mole litre inverse second inverse, ये हमें यहाँ पर वेग स्थिरांक की वैल्यू दी गई है। अब दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये जो हमारा NH3 है, इसका दोस्तों हमें प्रश्न में बोला गया है कि ये क्या है, शून्य कोटि की अभिक्रिया है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हमें जो समीकरण प्राप्त होगा इसका NH3 का विघटन किस तरह से होगा दोस्तों, यहाँ पर हम जानते हैं कि टू मॉलिक्यूल जो NH3 है ये किसमें टूटता है, ये दोस्तों हमारे नाइट्रोजन में टूटेगा और थ्री मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन में इस तरीके से टूटेगा। ठीक है, तो ये दोस्तों इस तरह से यहाँ पर विघटित होता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारी जो अभिक्रिया की दर है, ये जो हमारा दर है अभिक्रिया की दर, ये हम यहाँ पर किस तरह से फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पर अभिक्रिया की दर निकलेगी हमारी माइनस वन बटा दो, ठीक है, क्योंकि दोस्तों हमें बोला गया कि ये क्या है, शून्य कोटि की है, मतलब कि स्मॉल एन की वैल्यू क्या है, वो है शून्य, शून्य कोटि की अभिक्रिया है। तो हमारी जो दर समीकरण बनेगा वो बनेगा माइनस वन बटा दो, क्योंकि यहाँ पर क्या है दो मॉलिक्यूल है, तो ये हो जाएगा माइनस वन बटा दो, ये हो जाएगा हमारा डी बटा हमारा क्या है एन एस थ्री है, तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारा एन एस थ्री, ठीक है, ब्रैकेट बंद, नीचे में होगा हमारा डी टी। ठीक है, तो दोस्तों ये हो गया हमारा दर समीकरण। अब दोस्तों यहाँ पर इस ये हमारा अभिकारक जो है वो N2 और H2 में टूट रहे हैं, ठीक है, दो में टूट रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह से अगर मैं N2 के लिए दर समीकरण लिखूं, ठीक है, तो दोस्तों N2 का दर समीकरण क्या होगा, N2 का दर क्या होगा, यहाँ पर एक मोल है इसके, ठीक है, तो एक मोल है तो क्या होगा, यहाँ पर एक होगा, तो हमें इसके लिखने की जरूरत नहीं है, तो ये हो जाएगा D बटा N2 बटा नीचे की तरफ क्या होगा, dt होगा। इसी तरह से अगर 3H2 के लिए देखें जी, ठीक है, यहाँ पर H2 का दर देखें तो H2 का दर किस तरह से लिखा जाएगा, तीन मोल है तो तीन मोल है तो ये क्या हो जाएगा, वन बटा तीन हो जाएगा, ठीक है, d बटा ये हो जाएगा H2 और नीचे में होगा हमारा dt। ठीक है, ये इस तरह से हम इन तीनों के क्या लिए दर समीकरण लिख लिए। अब दोस्तों प्रश्न में हमें बोला गया कि ये क्या है, n की वैल्यू शून्य है, तो हमारी क्या है, शून्य कोटि की अभिक्रिया है। अब दोस्तों शून्य कोटि की अगर यह अभिक्रिया है तो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में हमें यहाँ पर k की वैल्यू दी गई है, तो दोस्तों अब N2 की हम दर देखते हैं, क्योंकि हमें प्रश्न में यही तो निकालना है कि हमें दोस्तों ये जो हमारा उत्पाद है N2 और 3H2 इन दोनों के हमें दर यहाँ पर निकालने हैं। तो एक एक करके हम यहाँ पर इसके दर देखते हैं। तो सबसे पहले N2 के लिए देखते हैं, ठीक है, N2 के लिए हमारा दर क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों N2 के लिए हमारा है डी एन टू बटा डी टी। तो दोस्तों इसे हम सॉल्व किस तरह से करेंगे, यहाँ पर हमारा जो है ये हो जाएगा two point two point five into ten की पावर माइनस फोर। ये जो हमारी के की वैल्यू है यही वेग स्थिरांक जो है दोस्तों यहाँ पर हमारी वैल्यू होगी, ठीक है, क्योंकि दोस्तों हमें यहाँ पर एक मोल प्राप्त हुआ है तो दोस्तों इसमें क्या होगा, इसमें किसी भी चीज का इंटू नहीं होगा, वन से इंटू करेंगे तो हमारी वैल्यू यही रहेगी। तो दोस्तों हमारी वैल्यू जो है एन टू का दर कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारे के के बराबर, ठीक है। तो दोस्तों इसका यूनिट क्या होगा, एम सेकेंड इनवर्स, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा। इसी तरह से दोस्तों एच टू का दर निकालते हैं, तो एच टू के दर के लिए दोस्तों ये है हमारा वन बटा तीन इंटू डी एच टू बटा डी टी। यहाँ पर हमारी क्या होगी, यहाँ पर हमारी के की वैल्यू होगी, के की वैल्यू कितनी है, वो है हमारी ये टू पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर। अब दोस्तों तीन हमारा नीचे की तरफ है तो ये क्या हो जाएगा, ये इससे भाग चला जाएगा, और दोस्तों जब भाग चले जाएगा तो हमारे आंसर कितना आएगा, seven point five into ten की power minus four M second inverse. तो दोस्तों ये आ गई हमारी एच टू का दर। तो दोस्तों यही हमें प्रश्न बोला गया था कि एन टू का दर और साथ में हमें एच टू का यहाँ पर दर समीकरण दर की वैल्यू बतानी थी, और यही हमें प्रश्न पूछा गया था जो कि हमारे प्रश्न का उत्तर है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।